चिकित्सा विभाग के आठ कैडरों की भर्ती में सात कैडर की जो भर्तियां नियुक्तियां हैं उनकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, लेकिन हालांकि फार्मासिस्ट कैडर है वो वहाँ पर संघर्ष है, आंदोलन कर रहा है, क्योंकि उनकी जो प्रोविजन लिस्ट है वो अभी तक जारी नहीं हुई है और नियुक्ति की मांग लगातार ये कर रहे हैं। दोबारा इन्होंने धरना शुरू किया है, इक्कीस फरवरी से धरना शुरू किया था, आज पच्चीस है, यानी पाँचवां दिन चल रहा है। सबसे बड़ी बात यहाँ पे कि यहाँ पे दीपक छंगानी है वो आमरण अनशन बैठे हैं और पचपन घंटे हो चुके हैं उनको अन्न जल त्यागे, उनकी हालत भी लगातार खराब है, लेकिन कुछ अभ्यर्थी हैं हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे, हम उनसे बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा, क्या नाम आपका?
मेरा नाम चरणजीत है, मैं फार्मासिस्ट संवर्ग से हूँ और श्री गंगानगर से आया हूँ।
बताइए।
हम यहाँ पिछले अट्ठाईसवां दिन आज हमें हमारे संघर्ष को, इस धरने को हमने पिछले 18 जनवरी से धरना स्टार्ट किया था, वो 9 तारीख तक हमने 23 दिन पूरे किए थे उसके, और उसमें हमें एक आश्वासन मिला था उच्चाधिकारियों और एसीएस मैडम से कि आप सात दिन के लिए धरना स्थगित कर दो, आपका हम ये जो कार्य है वो तेज़ी से पूरा कर देंगे। तो उनके कहने पे हमने सात दिन के लिए धरना स्थगित कर दिया, लेकिन सात दिन के बजाय बारह दिन होने पे भी कोई उनकी तरफ से कार्य को में तेज़ी नहीं आई, तो हमने दोबारा धरना स्टार्ट कर दिया था। और परसों से हमारे साथी दीपक छंगाणी जी हैं, वो आमरण अनशन पे बैठे हैं, उनको आज पचास घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं, वो पानी भी इन्होंने पिया नहीं है, अन्न तो दूर की बात है। तो सरकार से निवेदन करना चाहेंगे कि वो उनकी सुध आके लेके आके यहाँ पे सुध लें उनकी और उनका आमरण अनशन तुड़वाए और हमारी प्रोविजन लिस्ट है वो जल्दी जल्दी जारी करे।
सात कैडर गायब है, आठ कैडर की जब शुरुआत हुई थी यहाँ पे धरना की, उनकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है नियुक्तियों की लेकर, आप अब धरना में लटके हैं, क्या कहेंगे उनके लिए आप?
देखिए जी, हमारे लिए तो करो और मरो की स्थिति हो गई है ना, क्योंकि आने वाले समय में चुनाव लग जाएगी, आचार संहिता लग जाएगी। उन सात कैडर की प्रोविजनल लिस्ट आ चुकी है, तो प्रोविजनल लिस्ट आने के बाद में अगर सरकार उनका कैलेंडर जारी करती है तो उनकी तो नियुक्ति आचार संहिता के अंदर भी हो सकती है, लेकिन हमारी नियुक्ति अटक जाएगी। पहले भी हमारी नियुक्ति है जो लटक चुकी है ऐसे, तो हम इसलिए हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है धरना देने के अलावा। हम इसलिए धरने पे बैठे हैं कि हमारी एक बार प्रोविजनल आ जाए बस।
रंजीत, आमरण अनशन पे दीपक छंगानी बैठे हैं, उनकी तबीयत लगातार नासाज बनी हुई है और सरकार की तरफ से या मेडिकल डिपार्टमेंट की तरफ से कोई हेल्प या मदद नहीं की जा रही है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, परसों उन्होंने आमरण अनशन स्टार्ट किया था, कल प्रशासन को फ़ोन करके हमने ये सूचना दी कि जी हमारे यहाँ पे चौबीस घंटे से ज़्यादा बीत चुके हैं, हमारे साथ ही आमरण अनशन पे बैठे हैं। तब पुलिस के द्वारा उनका जो स्वास्थ्य परीक्षण है वो करवाया गया एसएमएस हॉस्पिटल जयपुर के अंदर, और आज दोबारा चौबीस घंटे बीत चुके हैं। अब प्रशासन और पुलिस प्रशासन दोनों को ये सूचना है कि बंदा पचास घंटे से ज़्यादा बीत चुका है और यहाँ पे आमरण अनशन पे बिना पानी के बंदा बैठा है, अनशन कर रहा है, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से उनका ना तो स्वास्थ्य परीक्षण किया गया दोबारा, ना ही कोई सुध ली गई है।
ठीक है, संजीत हैं, साफ साफ कहा है कि प्रशासन द्वारा इनकी तरफ से कोई मदद नहीं मांगी गई। एक महिला क्या नाम आपका?
कोमल मीना, मैं अलवर से आई हूँ, फार्मासिस्ट से हूँ। हमारे यहाँ फार्मासिस्ट साथी पिछले बारह साल से संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने सरकार ने उनकी एक भी नहीं सुनी है। सातों कैडर्स की प्रोविजनल लिस्ट आ गई, उनका फाइनल काम पूरा हो चुका है, लेकिन फार्मेसी वाले ऐसे हैं जिनकी प्रोविजनल लिस्ट भी नहीं आई है और ना अभी उनका काम शुरू करवाया गया है।
इसलिए हम मजबूर होके पहले तेईस दिन धरना दे चुके थे, अब आठ चार पाँच दिन से यहाँ फिर से धरने पर बैठे हुए हैं।
कोमल, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे वापस मैं वही दोहराऊंगा आपके साथ कि पहले आठ कैडर एक साथ थे, लेकिन अब अकेला फार्मासिस्ट कैडर बचा है।
क्योंकि सर उन सात कैडर्स की तो लिस्ट आज सर वही बात है ना, संघर्ष के टाइम की असली पहचान तो वही लोगों की तभी होती है जब संघर्ष में आपके साथ खड़ा हो।
सौगंध खाई थी उस समय।
ऐसे तो हर कोई आके आपके साथ खड़ा हो जाएगा जीतने के बाद, वो थोड़ी ना साथी माना जाएगा फिर। उससे अच्छा तो the Nagari news वाले हैं जो पिछले तेईस दिन में भी हमारे साथ थे और पाँच दिन से और हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारी हर मांग को सरकार तक पहुँचा रहे हैं, इसलिए हम उनका ज़्यादा धन्यवाद करना चाहेंगे। बल्कि
पचपन घंटे से ज़्यादा के समय में आपके अभ्यर्थी बैठे हैं और अन्न अन्न और जल दोनों त्याग रखा उन्होंने, हालत ख़राब हो रही है, प्रशासन द्वारा उनकी तरफ से कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया जा रहा, क्या कहेंगे आप?
यही कहना चाहूँगी सर, उनकी हालत सच में बहुत ज़्यादा ख़राब है, लेकिन सरकार का कोई भी कैंडिडेट आके एक बार उनकी हालत का वो भी नहीं कर रहा है कि उनसे आके उनकी हालत पूछे। अगर उनको कुछ भी हो गया तो इसकी ज़िम्मेदारी सरकार की ही होगी, क्योंकि वो पचास साल के हैं और ब्लड प्रेशर के पेशेंट वैसे हैं, उनको कुछ भी हो सकता है, उनकी जान के लिए रिस्क है ये।
कोमल, सबसे अंतिम सवाल और सबसे खास सवाल ये रहेगा कि आप महिला हैं और यहाँ पे तमाम जो सुविधाएं हैं, महिला की सुरक्षा को लेकर सुविधा की बात कर ले, आपके मोबाइल टॉयलेट की बात कर ले, लेकिन तमाम सुविधाएं यहाँ पे नदारद दिख रही हैं। क्या लगता है कि सरकार जो है, जो दावे करती थी महिला की सुरक्षा को लेकर, वो अब वापस?
सरकार विपक्ष में रहती है तभी लड़कियों के लिए, बेटियों के लिए दावे करती है। अब उनकी पार्टी है, उनकी सरकार है, अब आके क्यों नहीं देखते हैं कि उनकी बेटियां इतने दिन से बाहर बैठी हैं। अब तो वो नहीं आके देख रहे, अब तो हाल भी नहीं पूछते हैं हमारा, बैठे हैं ठीक है बैठे हैं, वो पूछते भी नहीं एक बार आके। उनका फ़र्ज़ बनता है हमारी सुरक्षा, लेकिन अब वो नहीं कर रहे हैं।
क्या कहेंगे मैडम, नाम क्या है बता दीजिए। आज पहली बार तो कैमरे के सामने आए हैं, आज कई दिनों से मेहनत करने के बाद, क्या नाम है बता दीजिए आप।
रोहिणी रोहिणी मीणा, जयपुर से।
रोहिणी, यहाँ पे यहाँ पे पहुँची हैं, पाँचवा दिन है, दोबारा आपने शुरुआत किया, बारह साल से संघर्षरत हैं, पहले तीन तेईस दिन आपने धरना दे चुके थे, क्या लगता है कि आपका संघर्ष कहाँ तक सफल हो पाएगा?
हमारी तो कोशिश पूरी है कि हम हमारी प्रोविजनल लिस्ट लेकर ही उठे यहाँ से, लेकिन अब सरकार हमारा सपोर्ट करे तो तभी ये चीज़ पॉसिबल होगी।
पचपन घंटे से लगातार आपके अभ्यर्थी हैं, बिना अन्न जल लिए धरने पे आमरण अनशन में बैठे हैं, हालत ख़राब हो रही है, लेकिन प्रशासन द्वारा कोई पहल नहीं की गई, कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया गया।
ये तो सरकार की ज़िम्मेदारी होगी, अगर उनको कुछ भी होता है, उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है या फिर उनकी जान पे बनती है तो ये सरकार की होगी पूरी ज़िम्मेदारी या फिर प्रशासन की।
एक सवाल वही सवाल दोहराऊँ जैसे कोमल से पूछा था कि मोबाइल टॉयलेट नहीं यहाँ पे नहीं है, तमाम सुविधाएं हैं वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, क्या कहेंगे आप?
गवर्नमेंट तो ऐसे कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी की सुरक्षा करो, और आज उनके लिए इतनी सी भी सुविधा अवेलेबल नहीं करवाई जा रही है। हम इतने दिनों से यहाँ पे परेशान हो रहे हैं तो बिल्कुल भी सुविधा अवेलेबल नहीं करवाई हमारे लिए तो।
देखिए, ये रजनी मीणा है जो लगातार यहाँ पे मांग उठा रही हैं, लेकिन हाल फिलहाल रोहिणी मीणा है, सॉरी, जो हाल फिलहाल है वो यहाँ पे स्थिति है वो गंभीर है। पचपन घंटे ज़्यादा समय हो चुका है, लेकिन हालात जो है दीपक संघानी के वो आमरण अनशन बैठे हैं, उनकी हालत बहुत ज़्यादा क्रिटिकल बनी हुई है। प्रशासन द्वारा कोई भी पहल नहीं की गई है। विश्वजीत मित्रा मेरे साथ जुड़ चुके हैं। विश्वजीत, क्या कहेंगे पूरे मामले को, क्योंकि लगातार हम आपको दिखा रहे हैं और आप बोलते बोलते थक चुके हो, क्या कहेंगे आप लास्ट में?
लास्ट में यही कहूँगा, पहली बात तो सरकार की आंखें खुलनी चाहिए। बस सरकार के कोई मिर्ची तो लग रही नहीं है या कोई चूटिया तो भर रहा नहीं है। एक आदमी अगर पचास घंटे से आमरण अनशन पे बैठा है बिना जल पानी के, उसकी सुध लेनी चाहिए। तुरंत यहाँ एम्बुलेंस की सुविधा और पुलिस प्रशासन मौजूद होना चाहिए। कभी भी इनको मेडिकल संबंधित क्रिटिकल समस्या हो सकती है। और रही बात, हमारी कोई नाजायज़ मांग तो नहीं है। हमने 11 साल से शोषित हमारा वर्ग है, तो हमारी जो जायज़ मांग है, छोटी सी मांग है। सरकार चाहे तो पंद्रह मिनट के अंदर भाई क्लिक करना ही होता है, कंप्यूटर खोल के क्लिक करके हमें प्रोविजनल लिस्ट दे दें, हम तो घर चले जाएंगे अपने। भाई हम हमारी जायज़ मांग के लिए लड़ रहे हैं, कोई नाजायज़ मांग के लिए तो लड़ रहे नहीं।
विश्वजीत, एक सवाल मैं वापस दोहराऊंगा आपसे कि सात कैडर गायब हैं, बहुत दर्द हमको भी होता है लगातार और आप भी लगातार संघर्षरत हैं।
देखो सर, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। कुछ नेता होते हैं जिनमें मानवता होते हैं, ज़मीन से जुड़े हुए होते हैं, जिनको आगे लंबी राजनीति करनी होती है। कुछ नेता ऐसे होते हैं जिनको उचित नहीं है मैं वो भाषा बोलूँ, मगर उन नेता का आप कुछ भी मानो, उनका एक ही सिस्टम होता है, आओ दो दिन, आओ दो दिन उनका राजनीति चमकाओ और चार दिन बाद टीवी के सामने आओ, मीडिया फोकस करो और फिर वह घर चले जाते हैं और फिर घर से ट्वीट ट्वीट खेलते हैं, आज फलाना हुआ पुरानी फोटो लगा के। ऐसा नहीं होते भैया, संघर्ष करना होता है। तेईस दिन पहले भी संघर्ष किया था और इक्कीस दिन, इक्कीस तारीख से अभी चार पाँच दिन हो गए हमें संघर्ष करते हुए। दीपक बोस जो कि आमरण अनशन पे बैठे हैं, उन्होंने कभी भी लाइमलाइट में और मीडिया फ्रेम में कभी भी नहीं आए होंगे। आपने देखा होगा तेईस दिन तक वो मेरे साथ ही बैठते थे, हम कोने में बी टीम के थ्रू काम करते थे। भाई बेटा देख और मजे करो, भाई ये क्या कर रहे हैं, अपने को कहाँ तक पहुँचाएंगे, हमें तो पता है था अंत पंत, भाई हमें अपनी लड़ाई खुद को लड़नी पड़ेगी। भाई एक माँ के आठ बेटे थे, सात बेटे बग गए, कोई बात नहीं भाई, बड़ा अपनी जिम्मेदारी समझ रहा है। और ये है भाई, ये जो भी काम हुआ है ना, ये भर्तियाँ बची है, इसमें फार्मासिस्ट कैडर का बहुत बड़ा हाथ है। मैं बता दूँ आपको, नियम संशोधन उन्नीस सौ पैंसठ, नियम संशोधन उन्नीस ए, ये फार्मासिस्ट कैडर के साथियों के द्वारा ही जीता गया है। जयपुर कोर्ट और राजस्थान जोधपुर हाई कोर्ट के अंदर आप रिकॉर्ड उठा के देख लेना, उन नेताओं को बोल देना भाई यहाँ पुख्ता सामान है, नोट शीट की पर्ची नोट शीट से करती है, कागज़ की तुर्री कागज़ से ही पड़ती है। ऐसे नहीं है भाई हवाई फायर कर दिया, Twitter व्हाट्सएप ज्ञान दे दिया, ऐसा नहीं है। जो भी है सिस्टमेटिक काम करो। अगर आप अगर किसी का साथ न दे सको और झूठे सोगने खाओ तो कोई मतलब नहीं है भैया, घर पे रहना। दुनिया सब जान चुकी है, सभी ऑटो कैडर्स, मेरे कैडर और साथ अन्य कैडर भी जो हकीकत में इस नौकरी के लिए परेशान है, पीड़ित है, शोषित है, वो सब चीज़ समझ गए हैं और वो सोमवार से हमारे साथ लगातार जुड़ेंगे। कई साथियों के हमारे अन्य कैडरों के फ़ोन आ रहे हैं, उनका तहे दिल से और प्रेम से हमारा स्वागत है। ये जाजम फार्मासिस्ट की है, इसमें सभी भाइयों का स्वागत है, कोई रोक टोक नहीं है। वो हमारे एक अंग है। मेडिकल स्वास्थ्य सेवा आठ कैडर से चलता है, तो ऑटो ही हमारे भाई हैं।
सात कैडर जो अन्य यहाँ से नदारद हैं उनको साफ साफ शब्दों में दो टूक बात कह दी है विश्वजीत मित्रा ने, जो कि फार्मासिस्ट कैडर में बैठे हैं धरने पे पाँच पिछले पाँच दिनों से, पहले भी संघर्ष कर चुके हैं ये, और सब इन्होंने ये भी चेता दिया है कि जब आपको जरूरत हमारी थी तो हम आपके पास साथ थे, लेकिन हाल फिलहाल हम अकेले संघर्ष कर रहे हैं। विकास मीणा मेरे साथ जुड़ चुके हैं, मैं बात करता हूँ। विकास, क्या पूरा मामले को देखते क्या कहेंगे आप?
सर, मैं प्रदेश की जनता से अनुग्रह करूँगा, सरकार से को तो मैंने खूब बोल दिया, प्रदेश की जनता को आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाह रहा हूँ कि चिकित्सा विभाग की भर्तियों को लेकर सीपू के बाद दीपक जी छंगाणी जो आमरण अनशन पे बैठे हैं, उनको पचपन घंटे हो गए, उन्होंने पानी भी नहीं पिया है। पुलिस प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है कि 24 घंटे में इनका मेडिकल चेकअप करें। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से चिकित्सा मंत्री को जगाना चाहूँगा और चिकित्सा मंत्री जी, मैं आपको ये बोल देता हूँ कि अगर छगानी जी को अगर कुछ हो गया और अगर उनकी मौत हो गई तो ऐसा होगा कि पूरा राजस्थान देखेगा। और मैं चिकित्सा मंत्री जी आपको बोल रहा हूँ, राजा साहब, हम आप हम आपके बहुत बड़े फैन हैं, लेकिन मंत्री जी मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि वोट चुनाव जब आते हैं तो किसी ने तो आपके नवलगढ़ के एमएलए मेरे नवलगढ़ के एमएलए ने मेरे को भांजा बना लिया, तो किसी को बाप बना लेते हो, किसी को कुछ बना लेते हो, और ये प्रजा है, प्रजा जो यहाँ पे बैठी है। और मैं किरोड़ी बाबा को बोलना चाहूँगा कि वहाँ पे लाठी चार्ज हुआ, लाठी चार्ज होने के बाद में आपने हाथ जोड़ दिए तो वो काम नहीं चलेगा। आपने भी खूब अनशन अनशन किए हैं, धरना प्रदर्शन किए है, जनता जनता ने आपको चुना है पाँच साल के लिए, तो अभी लोकसभा चुनाव है, हम जवाब दे देंगे आपको।
आक्रोश साफ झलक रहा है इनके चेहरों पर, क्योंकि पिछले कई सालों से ये संघर्षरत हैं अपने फार्मासिस्ट कैडर की नियुक्ति की मांग को लेकर, लेकिन इनको हमेशा आश्वासन मिले हैं और आश्वासन हाल फिलहाल ये लेने के मूड में नहीं है, आर पार लड़ाई के मूड में आ चुके हैं। एक अभ्यर्थी और विनोद, आप भी कर्मी के अनशन में बैठे हैं, क्या मामला पूरे को बता दें।
देखिए, मैं पिछले तेईस दिन के जो धरना था उसमें भी कर्मी अनशन पर बैठा था। उस टाइम में मैं लमसम दस बारह दिन कर्मी अनशन में था। मेरी खुद की तबीयत उस टाइम में कमज़ोर हो गई थी। अभी मैं तीन दिन से कर्मी अनशन पर बैठा हूँ। मेरी खुद की तबीयत में कुछ कमज़ोरी महसूस कर रहा हूँ, जबकि पचास पचपन घंटे के बावजूद भी अभी तक सरकार की तरफ से यानी न इनका कोई चेकअप हो रहा है दीपक छंगाणी जी का, न पुलिस प्रशासन इनको कोई आके संभाल रहा है। ऐसी भी बात नहीं है कि जो अनशन करता है वो आदमी कोई कोने में बैठ के करता है। पुलिस को, प्रशासन को सबको सूचित किया हुआ होता है। उसके बावजूद भी यदि यदि पुलिस और प्रशासन उस आदमी के लिए नहीं सोचते हैं तो ये बड़ी शर्म की बात है। और मैं तो सर आपके चैनल के माध्यम से सरकार और आमजन से यही गुहार लगाता हूँ कि इनके स्वास्थ्य के बारे में जल्दी से जल्द स्वास्थ्य विभाग को वो टीम चेकअप के लिए भेजनी चाहिए और हमारी जो प्रोविजनल लिस्ट की मांग है उसके ऊपर सरकार को जल्दी से जल्दी कार्रवाई करनी चाहिए।
बिल्कुल, लगातार जो अभ्यर्थी हैं वो मांग कर रहे हैं अपनी कार्रवाई की मांग को लेकर, नियुक्ति की मांग को लेकर, और जो तमाम जो यहाँ पे नेता हैं, शासन है, प्रशासन है, वो उनसे मांग की जा रही है कि कैसे ना कैसे इनकी जो नियुक्तियाँ हैं वो जल्दी जल्दी जारी करें। और सबसे बड़ी बात यहाँ जो दीपक संघानी पचपन घंटों से बैठे हैं बिना अन्न जल खाए, उनकी तबीयत लगातार खराब होती जा रही है। अब देखने वाली बात ये होगी कि सरकार और जो अभ्यर्थी हैं इनमें कहाँ तक सामंजस्य बन पाता है, क्या इनकी मांग पूरी होती है या ये धरना यूँ ही अनवरत जारी रहेगा। सहयोगी कैमरा पर्सन संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.